दोस्तों, बिहार पुलिस की तरफ से फिर से एक नई भर्ती जारी किया गया है, जो कि इसमें बिहार अग्निशमन का यहाँ पे भर्ती निकाली गई है। तो इसमें आपको पूरी डिटेल में जानकारी मिलेगा कि आप इसमें किस प्रकार से आवेदन कर सकेंगे और क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और किस प्रकार से सिलेक्शन होगा और कितना डेट ऑनलाइन करने का है और कब तक इसका लास्ट डेट है। इसमें पूरी प्रक्रिया आपको देखने को मिलेगी। दोस्तों, उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें, ताकि इसी तरह से नॉलेजेबल वीडियो आप तक तुरंत पहुंचती रहे। तो जैसे कि आप लोग यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि इसका लास्ट डेट ऑनलाइन आवेदन पत्र प्राप्ति की अंतिम तिथि 25/3/2021 तक इसका डेट रखा गया है। और वहीं बात करें कि इसका ऑनलाइन आवेदन कब से स्टार्ट होने वाला है, तो आपको यहाँ पे जैसा कि देख पा रहे होंगे कि ऑनलाइन आवेदन यहाँ पे देख पा रहे होंगे ऑनलाइन आवेदन पत्र भरने की प्रक्रिया दिनांक 24/2/2021 से प्रारंभ होगी। और यहाँ पे बात करें कि इसका पोस्ट की, तो कितना पोस्ट पर इसका यहाँ पे आवेदन खाली है, तो यहाँ पे आपको देख पा रहे होंगे तेईस हज़ार तेईस सौ अस्सी पोस्ट पर यहाँ पे वैकेंसी निकाली गई है। तो बात करें इसमें किस प्रकार से यहाँ पे सिलेक्शन होगा, यहाँ पे भारतीय नागरिक यहाँ पे किस प्रकार से कौन-कौन इस फॉर्म को फिलअप कर सकता है, तो इसमें इसकी बात करें तो यहाँ पे आपको देख पा रहे होंगे भारतीय नागरिक होना अनिवार्य है। और यहाँ पे जो भी इस फॉर्म को फिलअप कर रहा है वो भारतीय नागरिक होना अनिवार्य है। किसी भी स्टेट से आप बिलोंग करते हैं तो भी इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और यहीं बात करें कि शैक्षणिक योग्यता एलिजिबिलिटी की, तो यहाँ पे आपको देख पा रहे होंगे अग्नि के पद पर शैक्षणिक योग्यता आहत दिनांक इतना 1/8/2020 तक यहाँ पे आपको डेट मेंशन किया गया है। 1/8/2020 से पहले आप इंटरमीडिएट कर चुके हैं तो आप इस फॉर्म को, को फिलअप कर सकते हैं और किसी भी बोर्ड से आप परीक्षा पास किए हैं तो भी इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हैं। और यहाँ पे बात करें अभ्यर्थी की उम्र दिनांक यहाँ पे आठ एक आठ दो हज़ार बीस को मैट्रिक समक्ष प्रमाण पत्र के अनुसार निम्नत हो, तो आपको यहाँ पे 1/8/2020 से मैट्रिक के अनुसार आपका यहाँ पे एलिजिबिलिटी यहाँ पे होना चाहिए। और यहाँ पे बात करें एज लिमिट की, कौन-कौन कितना एज का यहाँ पे फॉर्म फिलअप कर सकता है, तो यहाँ पे आपको देख पा रहे होंगे कि सामान्य अनारक्षित वर्ग के पुरुषों एवं महिलाओं के लिए न्यूनतम उम्र 18 वर्ष और अधिकतम उम्र 25 वर्ष रखा गया है। और यहाँ पे बात करें कि यहाँ पे पिछड़ा वर्ग जाति के लिए, तो इसके लिए उम्र न्यूनतम कम से कम 18 वर्ष और अधिकतम वर्ष 27 वर्ष रखा गया है। और पिछड़ा वर्ग के लिए यहाँ पे आपको महिलाओं के लिए न्यूनतम 18 वर्ष और अधिकतम उम्र 28 वर्ष रखा गया है। अनुसूचित जाति के लिए जनजाति पुरुषों महिलाओं के लिए 18 वर्ष और 30 वर्ष तक रखा गया है। तो आप यहाँ पे आप अपने हिसाब से यहाँ पे पढ़ सकते हैं। और यहाँ पे आपको बात करें कि शारीरिक मापदंड, यहाँ पे आपको जैसा कि देख पा रहे होंगे ऊंचाई, सीना और वजन के लिए कोई देय नहीं होगा, परंतु विविध अर्हताएं पूरी करने वाली असफल किए जाएंगे। दोस्तों ऊंचाई, सीना और वजन के लिए कोई अंक नहीं देगा यहाँ पे। और यहाँ पे बात करें सिलेबस की, तो यहाँ पे आपको पहले सिलेबस देता, दिखा देता हूँ कि किस प्रकार से आपको यहाँ पे आवेदन करना, नियुक्ति की प्रक्रिया पहले दिखा देता हूँ। यहाँ पे आपको प्रथम चरण लिखित परीक्षा, दोस्तों ये प्रथम लिखित परीक्षा किया जाएगा और इसमें आवेदन पत्रों की संग्रह उपरांत आवेदन की समीक्षा की जाएगी। दोस्तों लिखित परीक्षा का स्तर यहाँ पे बिहार बोर्ड की तरह यहाँ पे लिखित परीक्षा लिया जाएगा और सौ अंक होगा, जिसमें कि प्रश्न पत्र दो अंकों के होंगे और सौ वस्तुनिष्ठ प्रश्न होंगे, जिसमें सही उत्तर देना अनिवार्य है। तो दोस्तों ये परीक्षा दसवीं के लेवल पे लिया जाएगा। और यहाँ पे आपको सिलेबस की बात करें तो यहाँ पे एग्जाम पैटर्न यहाँ पे दिख पा रहे होंगे कि यहाँ पे फर्स्ट नंबर पे हिंदी, यहाँ पे देख पा रहे होंगे हिंदी, अंग्रेजी, गणित, सामाजिक विज्ञान, भूगोल, नागरिक अर्थशास्त्र, विज्ञान, भौतिक रसायन शास्त्र, यहाँ पे पूरे आपको यहाँ पे सिलेबस दिया गया है। इस सिलेबस से आपको यहाँ पे पूछे जाएंगे। और यहाँ पे जैसा कि देख पा रहे होंगे कि लिखित परीक्षा में तीस प्रतिशत से अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थी शारीरिक दक्षता के लिए असफल घोषित किए जाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे बताना चाहता हूँ कि जो यहाँ पे एग्जाम पैटर्न लिया जाएगा उससे ही आपको मेरिट लिस्ट नहीं बना दिया जाएगा। उसके लिए आपको यहाँ पे शारीरिक दक्षता भी यहाँ पे फिजिकल फिटनेस भी यहाँ पे पास करना होगा, तभी आपको मेरिट लिस्ट बनाया जाएगा। दोस्तों दोस्तों बात करें ऊंचाई की तो कितना ऊंचाई इसमें मांगा जा रहा है, तो यहाँ पे आपको अनारक्षित सामान्य एवं पिछड़ा वर्गों के लिए एक पैंसठ सेंटीमीटर यहाँ पे ऊंचाई मांग रहा है और अत्यंत पिछड़ा जात के लिए न्यूनतम एक सेंटीमीटर एक सौ साठ सेंटीमीटर यहाँ पे मांगा जा रहा है। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति पुरुषों के लिए एक साठ सेंटीमीटर और सभी वर्गों के महिलाओं के लिए एक पचपन यहाँ पे सेंटीमीटर मांगा जाता है और सीना पुरुषों के लिए अनारक्षित पिछड़ा वर्ग के पुरुषों के लिए। तो दोस्तों यहाँ पे महिलाओं की यहाँ पे कोई सीना की जांच नहीं की जाएगी, यहाँ पे बिल्कुल फ्री है दोस्तों। दोस्तों जबकि यहाँ पे द्वितीय चरण योग्य का दक्षता परीक्षा जब किया जाएगा जो कि फिजिकल फिटनेस के लिए, तो यहाँ के शारीरिक दक्षता परीक्षा कुल यहाँ पे सौ अंक की होगी। तो दोस्तों जो कि यहाँ पे फिजिकल फिटनेस होगा तो उसमें सौ अंक का यहाँ पे नंबर दिया जाएगा। तो यहाँ पे आपको नंबर वाइज दौड़ में दिया गया है कि जबकि यहाँ पे आपको यहाँ पे एक पॉइंट सिक्स किलोमीटर यहाँ पे अधिकतम छः मिनट में आपको पूरा करना है। तो पाँच मिनट से कम में अगर दौड़ते हैं तो आपको पचास अंक दिए जाएंगे। अगर पाँच मिनट से पाँच मिनट बीस सेकंड तक आपको यहाँ पे पास करते हैं तो आपको चालीस अंक दिया जाएगा। अगर पाँच मिनट बीस सेकंड से अधिक एवं पाँच मिनट चालीस सेकंड तक पास करते हैं तो आपको तीस अंक दिए जाएंगे और पाँच मिनट चालीस सेकंड से अधिक छः मिनट तक पास करते हैं तो आपको बीस नंबर दिए जाएंगे। और अगर आप छः मिनट से अधिक समय लेते हैं तो आपको यहाँ पे यहाँ पे असफल घोषित कर दिया जाएगा। और बात करें यहाँ पे फीमेल कैंडिडेट के लिए कि कितना आपको यहाँ पे दौड़ लेने वाला है, तो आपको यहाँ पे अधिकतम पाँच मिनट में सोलह सौ मीटर यहाँ पे दौड़ लगाना है और चार मिनट से पहले अगर यहाँ पे पास कर जाते हैं तो आपको यहाँ पे पचास अंक दिए जाएंगे और चार मिनट से बीस सेकंड तक पास करते हैं तो आपको चालीस अंक दिया जाएगा। तो यहाँ पे आप लोग पढ़ सकते हैं अपने हिसाब से। और यहाँ पे गोला फेंक का भी यहाँ पे आपको लिया जाएगा, यहाँ पे गोला भी फेंकवाया जाएगा और उसी के हिसाब से यहाँ पे आपको नंबर वाइज दिया जाएगा। और यहाँ पे भी सोलह फीट से अंक फेंकने वाले अभ्यर्थी को घोषित किया जाएगा। जो सोलह फीट से अंदर यहाँ पे बाहर फेंकेगा तो उसको यहाँ पे असफल घोषित कर दिया जाएगा। यहाँ पे आपको जैसा सी मेधा सूची के यहाँ आधार पर यहाँ पे जैसा कि बता रहे हैं कि मेधा सूची किस प्रकार से आपको यहाँ पे बनाया जाएगा। तो दोस्तों मेधा सूची जो बनाया जाएगा कि शारीरिक दशा के अधीन स्पर्धाओं दौड़ ऊँची, यहाँ पे आपको सिर्फ एग्जामिनेशन यहाँ पे देने से नहीं होगा, आपका शारीरिक दक्षता भी पास करने पर यहाँ पे मेधा सूची तैयार किया जाएगा कि कितना आपको नंबर देना है। और यहाँ पे आपको शैक्षणिक योग्यता, यहाँ पे आपको सामान्य आरक्षित कोटि यहाँ पे कुल कितने पोस्ट यहाँ पे खाली है तो यहाँ पे आपको दिखाया गया है। सामान्य वर्ग के लिए अनारक्षित कुल रिक्तियाँ नौ सौ संतावन है और पुरुष के लिए छः सौ चौबीस और महिलाओं के लिए तीन सौ तैंतीस पद यहाँ पे खाली है। और अनुसूचित जाति यहाँ पे इतना और इतना यहाँ पे पुरुष महिलाओं के लिए यहाँ पे आपको देख पा रहे होंगे। यहाँ मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप यहाँ से सिंपली देख सकते हो कि किस वर्ग में कितना यहाँ पे खाली है। तो यहाँ पे आप लोग टोटल देख पा रहे होंगे तेईस सौ अस्सी पोस्ट खाली है, पुरुषों के लिए चौदह सौ सतासी और महिलाओं के लिए आठ सौ तिरानवे पोस्ट यहाँ पे खाली है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप यहाँ पे इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हो बिना किसी परेशानी के। दोस्तों I hope कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा तो चैनल को SUBSCRIBE करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर दें ताकि इस तरह से नॉलेजेबल वीडियो आप तक तुरंत पहुँचती रहे।